डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। पिछले दिनों जहां सीबीआई के मामले में सरकार द्वारा गैर ज़रूरी दखल का मामला सामने आया, वहीं सरकार पर आरोप लगा कि वह आरबीआई की आज़ादी पर पाबंदी लगाना चाह रही है। इस आरोप को और मजबूती तब मिली जब आरबीआई के डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने सरकार पर आरोप लगाया कि वह आरबीआई की स्वायत्तता पर अंकुश लगाना चाहती है। हालांकि गौर किया जाए तो सत्ताधारी सरकार और स्वायत्त संस्थानों के बीच विवाद कोई नई बात नहीं है, लेकिन हालिया वर्षों में इसमें तेज़ी से इजाफा हुआ है। ऐसे में सवाल है कि क्या केंद्र सरकार का गैर ज़रूरी दखल लोकतांत्रिक प्रणाली में रक्त वाहिनियों का काम करने वाली स्वायत्त संस्थाओं को कमज़ोर नहीं कर रहा है। जब सरकार की मंशा संस्थाओं के कामकाज में दखल देकर उन्हें प्रभावित करने की है तो फिर इन संस्थाओं को स्वायत्तता देने के प्रावधान का क्या औचित्य है। हालिया सीबीआई का मामला इसी का दूसरा पहलू है। संस्थाओं को स्वायत्तता देने के पीछे यह मंशा थी कि देश की जनता के हित में काम करने वाली ये संस्थाएं पूरी पारदर्शिता के साथ अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करेंगी, ताकि देश के सिस्टम पर लोगों का भरोसा कायम रहे। लेकिन इन संस्थाओं की स्वायत्तता पर अंकुश की कोशिश न केवल लोकतांत्रिक प्रणाली को कमज़ोर करती है, बल्कि संविधान को उसकी बुनियादी सोच से भी दूर करती है। लिहाजा इस बात की कोशिश तो होनी ही चाहिए कि संस्थानों की स्वायत्तता को मजबूती देकर पारदर्शिता बहाल की जाए। ऐसे में सवाल है कि संस्थानों की पारदर्शिता के लिए सरकार की क्या कोशिश होनी चाहिए। सवाल यह भी है कि क्या स्वायत्तता पर हमला उसकी उत्कृष्टता को कम करना नहीं है।
हालिया वर्षों में संस्थानों की स्वायत्तता पर विवाद के मामले केंद्र सरकार पर बेवजह संस्थानों के कामकाज में दखल देने का आरोप लगता रहा है। इस तरह का मामला 2015 में प्रकाश में आया, जब गजेंद्र चौहान को भारतीय फ़िल्म एवं टेलीविज़न संस्थान का अध्यक्ष बनाया गया। इस मामले में मनमाने ढंग से नियुक्ति कर संस्थान की गुणवत्ता के साथ खिलवाड़ करने का आरोप सरकार पर लगा था। इसी तरह केंद्रीय फ़िल्म सेंसर बोर्ड भी केंद्र सरकार की वजह से विवादों में रहा। सरकार द्वारा नियुक्त अध्यक्ष पहलाज निहलानी पर अनावश्यक रूप से फ़िल्मों को पास करने में अड़ंगे लगाए जाने के आरोप लगने लगे। बोर्ड के काम करने के तरीके से फ़िल्म इंडस्ट्री में व्यापक असंतोष फैल गया। फिर केंद्र सरकार पर बोर्ड के ज़रिए छिपे हुए एजेंडे के अनुरूप काम करने के आरोप लगने लगे। वर्ष 2018 की शुरुआत में ही देश के सामने एक अजीब सी स्थिति तब पैदा हो गई जब सर्वोच्च न्यायालय के चार जजों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए देश को बताया कि संविधान और लोकतंत्र खतरे में है और जजों को ठीक से काम करने नहीं दिया जा रहा है। साथ ही जजों की कमी और उनकी नियुक्ति को लेकर सरकार और कोर्ट के बीच रस्साकशी का मामला भी आए दिन चर्चा में रहता है। अक्सर ही सरकार मुख्य न्यायाधीश द्वारा सुझाए गए नए जजों के नामों से इत्तेफाक नहीं रखती, लिहाजा अक्सर टकराहट की स्थिति पैदा हो जाती है। सीबीआई के दो बड़े अधिकारियों के बीच लड़ाई का पब्लिक डोमेन में आना और सरकार द्वारा उसमें दखल देने के तरीकों ने सरकार की मंशा पर सवाल खड़े कर दिए। विवाद में सरकार की दखलंदाजी से ऐसा ज़ाहिर होने लगा कि सीबीआई की स्वायत्तता केवल एक दिखावा मात्र है। इससे यह भी पता चला कि सरकार के नज़रिए के विपरीत चलने के प्रयास में टकराव निश्चित हैं। सरकार द्वारा सीबीआई निदेशक को छुट्टी पर भेजकर मनमाने तरीके से नए निदेशक की नियुक्ति भी सवालों के घेरे में है। दूसरा अहम मसला केंद्रीय बैंक आरबीआई का है, जिसमें सरकार अपने उन अधिकारों का इस्तेमाल करना चाहती थी जिनका आरबीआई के आठ दशक के इतिहास में अब तक नहीं किया जा सका है। हालाँकि आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस की धारा सात केंद्र सरकार को यह विशेषाधिकार देती है कि वह केंद्रीय बैंक के असहमत होने की स्थिति में सार्वजनिक हित को देखते हुए गवर्नर को निर्देशित कर सकती है। और सरकार के निर्देशन को आरबीआई मानने से इनकार नहीं कर सकता है। सरकार चाहती थी कि आरबीआई के रिजर्व का इस्तेमाल बैंकों के रिकैपिटलाइजेशन के लिए किया जाए, लेकिन आरबीआई की दलील है कि रिजर्व का उपयोग नहीं किया जा सकता। लिहाजा सरकार की इस कोशिश को आरबीआई की स्वायत्तता पर हमले के रूप में देखा जा रहा है। उपरोक्त सभी विवादों के अतिरिक्त वर्ष 2018 में यूजीसी की जगह भारतीय उच्च शिक्षा आयोग प्रतिष्ठित संस्थानों की सूची में जियो नामक संस्थान को जगह देने का मामला सुर्खियों में रहा। दरअसल संस्थाओं को मोटे तौर पर दो भागों में बांटा गया है, संवैधानिक और गैर संवैधानिक। गैर संवैधानिक संस्थाओं को सांविधिक, वैधानिक आदि वर्गों में विभाजित किया जाता है। फिर इन संस्थाओं के अलग अलग कार्य और शक्तियाँ भी हैं। निर्वाचन आयोग, लोक सेवा आयोग, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय, कैग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, केंद्रीय सूचना आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग आदि के सदस्यों को कार्यकाल की सुरक्षा दी गई है, यानी भ्रष्टाचार या कदाचार में संलिप्त होने के बाद ही इन्हें पद से हटाने की प्रक्रिया शुरू की जाती है। दूसरी तरफ इनके काम करने की शक्तियों में इन्हें एक तरह की आज़ादी दी गई है, जिसके ज़रिए इन्हें फैसले लेने की स्वायत्तता है। दरअसल स्वायत्तता देने के पीछे मंशा होती है कि बिना किसी राजनीतिक प्रभाव के इन संस्थाओं को अपने अधिकारों का उपयोग करने का मौका मिले। जब आज़ादी से अपने अधिकारों का उपयोग करने का मौका मिलेगा तो सिस्टम में पारदर्शिता आएगी और सरकार संस्थाओं पर लोगों के भरोसे को मजबूती मिलेगी। संस्थागत स्वायत्तता से भ्रष्टाचार और किसी भी प्रक्रिया में अनियमितताओं पर लगाम लग सकेगी। स्टॉप।